राग गोंड मुकंद मुकंद जप हो संसार बेन मुकंद तन होई ओहार सोई मुकंद मुक्त कादाता सोई मुकंद हमरापित माता जीवत मुकंद मरत मुकंद ताके सिवक को सजा अनन दे रहाओ मुकंद मुकंद हमारे प्रानं जप मुकंद मस्तक निसानं सेव मुकंद करे बेरागे सोई मुकंद दुर्वल धन लादे एक मुकंद करे युपकार हमरा कहा करे संसार मेटी जात हुए दरवार तुही मुकंद जोग जोगतार उपड्यो ग्यान हुआ परगास करकिर पालिने कीट दास कोहरवदास अब त्रिसना चूके जप मुकंद सेवाता हुके आदने गुरुप साथ संगजी यगत गुरु सत गुरु रविदाची महराज सब जीवों को मुक्ती परदान करने बाले प्रभु के मुकंद नाम का सिम्रन करने का पावनुक देते हैं मुकंद मुकंद जप हो संसार बिन मुकंद तन हो ए ओहार मुकंद मुकंद जप हो संसार बिन मुकंद तन हो ए ओहार हे संसार के जीवों मुक्ती परदान करने बाले प्रभु के मुकंद मुकंद नाम का सिम्रन करो क्योंकि मुकंद के नाम के बिना ये जीव का जो अनमोल जीवन है ब्यार्थ जाता है और जे दुरलब तन निश्फल चले जाता है सोई मुकंद मुक्त कादाता सोई मुकंद हमरा पितमाता मुकंद मुक्त कादाता सोई मुकंद हमरा पितमाता मुकंद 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 कादाता है मुकंद जीवों को परदान करने बाला है और मुकंद ही हमारे पिता माता की तरह है जो हमारे पारना करता है जीवत मुकंदे मर्त मुकंदे तांके सेव को सदा अनन्दे जो जीवत इस जीवन में मुकंद का सिमन करता है वो मर्त वक्त भी मुकंद को जाद करता है बाब वो जीवन से लेकर जीवन की समापती तक मुकंद को जाद करता है और वो मुक्त हो जाता है ऐसे प्रभू के सिमन करने बाले दास को सदेव अनन्द मना रहता है बाब जीवन से लेकर बरन तक जो जीव मुकंद का सिमन करता है वो जीव सदेव आत्मक नन्द का अनपव करता है मुकंद मुकंद हमारे प्रानंग जप मुकंद मस्तक नीसानंग मुकंद मुकंद हर का नाम जो है हमारे प्रानों का दार है प्रानों से प्रिय है मुकंद कास नाम बुही जीव जपता है जिसके मस्तक के सेष्ट लेख है जिसके मस्तक पर सेष्ट करमों के निशान है बुही जीव मुकंद का जाब करता है सेव मुकंद करे बेरागी सोई मुकंद दुर्बल तन लादे सेव मुकंद करे बेरागी सोई मुकंद दुर्बल तन लादे जो इस संसार में जीव बेरागदान कर लेता है वो संसार में उपराम रहता हुआ उदास रहता हुआ मुकंद का सिम्नन करता है और वो ही मुकंद का नाम रूपी स्रिषदन जिसे कमजोड जीव को परापत हो जाता है वो जीव इस संसार में महान हो जाता है एक मुकंद करे उपकार, हमरा कहा करे संसार, जदी एक मुकंद हम पर उपकार करे, अपने किरपा कर दे, तो संसार के लोग हमारा कुछ भी नहीं बगार सकते, पाफ जदी पर मुकंद का उपकार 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 हो जाती है, उस जदी का संसार के लोग कुछ भी बगार नहीं सकते, मेटी जात हुए दरबार, तु ही मुकंद जोग जोगतार, मेटी जात हुए दरबार, तु ही मुकंद जोग जोगतार, मेटी जात हुए दरबार, तु ही मुकंद जोग जोगतार, जो जीब अपने जाती के हंकार को त्याग देता है, जो जीब अपने सवाव को बदलेता है, संसारक से परमार्थी बना लेता है, वो जीब प्रबू के दरबार में पहुंच जाता है, हेप मुकंद जी आप जुगो जुगंत्रों से जीबों को तारने बाले हो जीब इस संसार में आपकर अंकार को त्याग देता है अपने सवाब को उमबद लेता है संसारिक से परमार्ती बना लेता है उसको मुकंद के दरवार में अस्थान परापत हो जाता है वो मुकंद ही जुगों जुगंत्रों से जीवों को तारने बाला है बाब मुक्त करने बाला है उपजियो ग्यान हुआ परगास कर किरपा लीने कीड़ दास जब जीव के रिदे में ग्यान की उत्पती होती है और जीव के रिदे में प्रभू के नाम का परगास हो जाता है तो प्रबु की किर्पा होने से कीड़ों के समान जे जीव प्रबु का दास बनकर महान बन जाता है कोहो रवदास अब त्रिसला चूकी जप मुकंद सेवाता हो की कोहो रवदास सब त्रिसला चूकी जप मुकंद सेवाता हो की सतुगर वदास महाराज जी सब जीवों को अपदे देते हैं कि जो जीव मुकंद का नाम जबता है मुकंद की सेवा करता है उस जीव की सब त्रिशनाएं समापत हो जाती है और उस जीव को मुक्ती हो जाती है इस जीवों को मुकंद प्रभू का सिमरन कर इस अनमो जीवन को सफल करना चाहिए जैगुरते